नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। Andaman Nicobar में 4.3 तीव्रता के साथ हिली धरती। Andaman और Nicobar में 4.3 तीव्रता के साथ कंपन महसूस की गई है। लगभग ढाई बजे रात को Andaman Nicobar के दिजलीपुर में इस झटके को महसूस किया गया है। हालांकि इस कंपन में किसी तरह के जानमाल के नुकसान होने की खबर सामने नहीं आई है। वहीं नेशनल सेंटर फॉर सोशियोलॉजी ने इस बात की जानकारी दी है। इससे पहले भी अट्ठाईस जून को इस इलाके में कंपन महसूस की गई थी। उसी दिन हरियाणा के भी कई इलाकों में कंपन महसूस किए गए थे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, covid19 के इस माहौल में लगातार अलग अलग राज्यों से कंपन की खबर सामने आई है। हालांकि कहीं भी जानमाल के नुकसान की खबर सामने नहीं आई है। यूनिवर्सिटी की फाइनल ईयर की परीक्षा को कैंसिल करने की उठी मांग। यूजीसी की रिवाइज्ड गाइडलाइंस के तहत यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर के एग्जाम को करवाने की घोषणा की गई थी, जिसके बाद अब जगह जगह से परीक्षा को कैंसिल किए जाने की मांग सुनने में आ रही है। मिली जानकारी के अनुसार दिल्ली सरकार द्वारा सभी स्टेट यूनिवर्सिटी की परीक्षाएं कैंसिल करने के बाद कई राज्य में अब यूजीसी और केंद्र सरकार से फाइनल ईयर की परीक्षाएं कैंसिल करने की मांग उठी है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने दिल्ली सरकार द्वारा विश्वविद्यालयों की सभी परीक्षा कैंसिल कर यूनिवर्सिटी द्वारा तय किए गए मूल्यांकन के आधार पर डिग्री दिए जाने का फैसला सुनाया था, जिसके तहत उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पीएम मोदी को पत्र लिखकर केंद्र के अंतर्गत आने वाले सभी विश्वविद्यालयों में अंतिम वर्ष की परीक्षा को कैंसिल करने का अनुरोध किया है। सिर्फ दिल्ली की सरकार ही नहीं बल्कि यूपी पुडुचेरी के मुख्यमंत्री वी नारायण सामी ने भी परीक्षा कैंसिल करने की बात पर जोर दिया है। इसके साथ ही तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने भी मीडिया को बताया है कि उन्होंने केंद्र सरकार और यूजीसी से अनुरोध किया है कि फाइनल ईयर की परीक्षाएं कैंसिल हो जाए। Rahul Gandhi ने covid19 को लेकर शेयर किया एक ग्राफ। covid19 के बढ़ते माहौल को लेकर Rahul Gandhi अक्सर सरकार पर निशाना साधते रहते हैं। वहीं एक बार फिर से उन्होंने मोदी सरकार पर सवाल उठाए हैं, जिसके तहत उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल से एक ग्राफ को ट्वीट किया है और लिखा है कि covid19 के खिलाफ जारी जद्दोजहद में भारत की क्या यह अच्छी स्थिति है। कांग्रेस नेता ने जो ग्राफ शेयर किया है उसमें दक्षिण कोरिया, अमेरिका, भारत और न्यूजीलैंड में साप्ताहिक आधार पर एवरेज मामलों का जिक्र किया गया है, जिससे जाहिर होता है कि दक्षिण कोरिया और न्यूजीलैंड covid19 की जद्दोजहद से बाहर निकल रहा है। वहीं अमेरिका और भारत में मामले अभी भी तेजी से बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारे मुकाबले अमेरिका की स्थिति में ज्यादा सुधार हो रहा है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Rahul Gandhi ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा भारत में covid19 के लिए पर्याप्त कदम उठाए जाने के दावे के बाद ही प्रभावित संख्या का ग्राफ जारी किया है। भारत के इस युवक ने लोगों को समोसा निहारी खिलाने के लिए Google तक की नौकरी को कहा था ना। Google जैसी कंपनी में नौकरी आसानी से नहीं मिलती, लेकिन अगर किसी को यह नौकरी मिल जाए तो वो आसानी से उसे छोड़ना नहीं चाहता। हालांकि Google में नौकरी करने वाले इस युवक ने अपनी नौकरी को छोड़कर अपने सपनों को पूरा करने की ठान ली और आज इनके समोसे इतने ज्यादा प्रसिद्ध है कि Gully Chowk से लेकर के Bollywood तक इनके खाने की चर्चा जोर शोर से सुनने में आती है। Munaf Kapadia नामक एक युवक, जिन्होंने The Bauhari Kitchen के नाम से लोगों को खाना खिलाना शुरू किया था और धीरे धीरे उनके फैंस ने बड़े बड़े लोगों के नाम जोड़ दिए।
media house से बातचीत के दौरान उन्होंने बताया कि कुछ साल पहले उनके जन्मदिन पर उन्होंने कुछ दोस्तों के लिए खाना बनाया था और इन दोस्तों को मुनाफ की मां के हाथ का खाना इतना ज़्यादा पसंद आया कि वो इसे भूल नहीं पाए। मुनाफ की मां नफीसा को खाना पकाने का बहुत शौक था और यहीं से शुरुआत हुई। बोहरी किचन की मुनाफा सऊदी अरब बोहरा समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। उन्होंने नोटिस किया कि वो जो खाना खाते हैं वो बाजार में आराम से नहीं मिलता, जिन्हें उन्हें बाकी से अलग बनाया। सफर शुरू होने से पहले यात्रियों को किया जाएगा सतर्क। रेलवे ने सभी यात्रियों से ट्रेन के सफर को अधिक सुरक्षित बनाने के लिए 20 इनोवेशन को लागू करने का निर्णय लिया है। मिली जानकारी के अनुसार रेलवे द्वारा लागू किए जाने वाले इन इनोवेशन में ट्रेन रवाना होने से कुछ मिनट पहले यात्रियों को सतर्क करने संबंधी सभी तरह के काम करेगी। कोच के अंदर सीसीटीवी की निगरानी, मोबाइल पर अनरजिस्टर्ड टिकट को जारी करने का आदेश सुनाया गया है। रेलवे ने अपने नेटवर्क में अच्छे विचारों को लागू करने के उद्देश्य से विभिन्न जोन के कर्मचारियों के विचारों को जानने के लिए दो हज़ार अठारह में एक पोर्टल की शुरुआत की थी। तब से जोनल रेलवे ने इस वेब पोर्टल पर अपनी कई सारी प्रविष्टियों को भी अपलोड किया है। वहीं अब जाकर रेलवे नेटवर्क पर शुरुआत के बड़े पैमाने पर कार्यान्वयन के लिए 20 इनोवेशन की पहचान की गई है। रेलवे के अधिकारियों की माने तो इन 20 इनोवेशन में से ज्यादातर का उद्देश्य सुरक्षा बढ़ाने के लिए तकनीकी सुधार करना है। केपी शर्मा ओली ने की Amitabh Bachchan के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना। भारत नेपाल के बीच जारी तनाव के बावजूद प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने Amitabh Bachchan के स्वास्थ्य की कामना की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Amitabh Bachchan और अभिषेक बच्चन दोनों ही शनिवार को पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद उनका इलाज मुंबई के नानावती अस्पताल में चल रहा है। वहीं ओली ने इनके परिवार के सदस्य की मंगल कामना करते हुए ट्वीट किया है कि मैं भारत के महान कलाकार Amitabh Bachchan और उनकी बेटे जूनियर बच्चन समेत पूरे परिवार के अच्छे स्वस्थ एवं शीघ्र ठीक होने की कामना कर रहा हूं। वहीं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Amitabh Bachchan ने अपने covid19 से प्रभावित होने की जानकारी खुद ही साझा की थी, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट किया था कि मैं covid19 से संक्रमित पाया गया हूं, मुझे अस्पताल लाया गया है। शेखर कपूर ने सुशांत सिंह राजपूत से संबंधित कई बातों का किया खुलासा। बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत ने कुछ समय पहले अपनी जान खुद ले ली थी, जिसके बाद से लगातार बॉलीवुड निशाने पर है। जिसके बाद अब शेखर कपूर ने ईमेल के जरिए पुलिस को अपना बयान दिया है। उन्होंने बताया कि पानी उनका एक ड्रीम प्रोजेक्ट पर तकरीबन 10 साल से ज्यादा वक्त से फंसा हुआ था। साल 2012-13 में 150 करोड़ की फिल्म के बजट के साथ इसको बनाने के लिए यशराज फिल्म्स में आदित्य चोपड़ा और उनकी मुलाकात हुई थी और ये तय हुआ था कि यशराज के बैनर तले साल 2014 में इस फिल्म की शुरुआत होगी। फिल्म की कास्ट को लेकर सुशांत ने उनकी पहली मुलाकात यशराज के स्टूडियो में हुई थी, जिसके बाद यशराज फिल्म्स ने प्री प्रोडक्शन का काम शुरू किया था। प्री प्रोडक्शन में तकरीबन 5 करोड़ रुपए खर्च भी हुए थे। सुशांत ने इस प्रोजेक्ट के लिए कई फिल्मों को ना भी कहा था, जिसके बाद मेरे और आदित्य चोपड़ा के मनमुटाव के बाद यह फिल्म पूरी तरीके से बंद हो गई थी। फिल्म के बंद होने का सदमा उसे काफी ज्यादा लगा था और तभी से शायद वो डिप्रेशन में रहने लगा था। भारतीय सेना के जवान ने केक नहीं होने पर बर्फ का केक काटा। भारतीय सेना सरहद पर रहकर किस तरह से लोगों की सुरक्षा करती है, इस बात का अंदाजा कोई नहीं लगा सकता। सिर्फ सुरक्षा ही नहीं बल्कि भारतीय सेना अपने आप को तमाम सुविधाओं से भी वंचित रखती है ताकि पूरे भारत को महफूज रख सके। हाल ही में एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से ट्रेंड कर रहा है, जो कि इसका प्रमाण भी देता है, जिसका वीडियो भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व खिलाड़ी वीरेंद्र सहवाग ने भी अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया था। जारी किए गए इस वीडियो में कई सारे जवान मौजूद हैं। वहीं एक जवान का जन्मदिन है। उनके जन्मदिन पर केक नहीं होने की वजह से बर्फ का केक को बनाकर ही उन्होंने केक को काटा है। वीरेंद्र सहवाग ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा कि भारतीय सेना का जवान अपने जन्मदिन का जश्न मना रहा है। बर्फ की केक की सुंदरता एक सैनिक ही जान सकता है। Jyotiraditya Scindia ने सचिन पायलट को लेकर जताई सहानुभूति। मध्य प्रदेश के बाद राजस्थान की सियासत से परेशानियों के बादल छटने के नाम नहीं ले रहे हैं, क्योंकि राजस्थान के उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट गहलोत सरकार से बेहद ही नाराज चल रहे हैं। दोनों के बीच तनातनी इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि अब दोबारा से राजस्थान में सरकार गिरने की नौबत आ गई है। वहीं Jyotiraditya Scindia ने भी एक ट्वीट कर कांग्रेस की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ा दी है। सिंधिया ने राजस्थान के उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट की नाराजगी के बहाने अशोक गहलोत सरकार से चुटकी ली है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है कि सचिन पायलट को भी राजस्थान सीएम द्वारा साइडलाइन और सताया जा रहा है, देखकर दुखी हो रहा हो। यह दिखाता है कि कांग्रेस में प्रतिभा और क्षमता बची नहीं है। चीन के साथ घटा भारत का आपसी व्यापार। भारत चीन के बीच उत्पन्न हुए तनाव के बाद भारत और चीन के बीच द्विपक्षीय व्यापार 2019 में घटकर इक्यासी दशमलव आठ सात प्रतिशत रह गया था, जो कि 2018-19 में सतासी दशमलव शून्य आठ अरब डॉलर था। दोनों देश के बीच व्यापार अंतर भी तिरपन दशमलव पाँच तीन अरब डॉलर से घटकर अड़तालीस दशमलव छह छह अरब डॉलर रह गए हैं। आंकड़ों के अनुसार अमेरिका लगातार दूसरे साल 2019-20 में भी भारत का सबसे बड़ा व्यापार साझेदार बना है, जो दोनों देश के बीच बढ़ते आर्थिक संबंधों को साफ तौर पर दर्शा रहा है। वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार 2019 में अमेरिका और भारत के बीच द्विपक्षीय व्यापार अट्ठासी दशमलव सात पाँच अरब डॉलर रहा है, जो कि 2018-19 में सतासी दशमलव नौ छह अरब डॉलर था। सीमा पर उठे विवाद की वजह से भारतीय बाजार में लगातार चीनी सामानों के बहिष्कार की मांग उठी और यही कारण है कि आर्थिक संबंध अमेरिका के साथ और ज्यादा मजबूत होते जा रहे हैं। भारतीय रेलवे पहुंची बांग्लादेश तक। covid19 के इस माहौल में भारतीय रेलवे लोगों के लिए बेहद ही सहायक साबित हो रही है। देश भर में लोगों के लिए जरूरी सामानों की मुस्तैदी के साथ साथ आपूर्ति करने की जिम्मेदारी भी भारतीय रेलवे ने उठा रखी है। इतना ही नहीं, पड़ोसी बांग्लादेश की भी मदद भारतीय रेलवे की तरफ से की जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार भारतीय रेलवे ने पहली बार देश की सीमा से पार बांग्लादेश के लिए आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के रेड्डीपलेम में सूखी मिर्च की एक विशेष मालगाड़ी से ढुलाई की है। इसमें पहले गुंटूर और आसपास के क्षेत्र के किसान और व्यापारी कम मात्रा में सूखी मिर्च सड़क मार्ग से बांग्लादेश ले जाते रहे और इस पर लगभग सात हजार रुपए प्रति टन की लागत का खर्च होता था, क्योंकि बंद के दौरान किसान सड़क के रास्ते जरूरी सामान की आवाजाही नहीं कर पाते और यही कारण है कि रेलवे कर्मचारी और अधिकारियों ने मिर्च ले जाने वालों से संपर्क किया और फिर रेल से माल ले जाने की सुविधाओं के बारे में विस्तार से समझाया गया। मालगाड़ियों के माध्यम से थोक में सूखी मिर्च को ले गए। शशि थरूर ने कांग्रेस को मजबूत करने की अपील। कांग्रेस नेता शशि थरूर ने देश के लोगों से पार्टी को मजबूत करने की अपील की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि फिलहाल देश को एक ऐसे उदारवादी पार्टी की जरूरत है जो समाज के हर वर्ग को साथ लेकर चले, जिससे भारत का सम्मान हर जगह बने। शशि थरूर ने इसके लिए एक ट्वीट भी किया है, जिसमें उन्होंने लिखा कि मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि हमारे देश को एक उदारवादी पार्टी की जरूरत है जो मध्यवर्गीय पेशेवरों की अगुवाई में समावेशी राजनीति और भारत के बहुलवाद के सम्मान के लिए प्रतिबद्ध हो। हालांकि शशि थरूर के इस ट्वीट को कई मायनों से महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि पार्टी के पुराने और दिग्गज नेता सचिन पायलट के कांग्रेस छोड़ने और भाजपा ज्वाइन करने की अटकलें लगातार सुनने में आ रही है। यही कारण है कि शशि थरूर बार बार कांग्रेस नेतृत्व को मजबूत करने की मांग कर रहे हैं। अमेरिकी कंपनी क्वालकॉम ने जियो प्लेटफॉर्म में 730 करोड़ रुपए का निवेश करने का किया ऐलान। अमेरिकी कंपनी क्वालकॉम ने रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की डिजिटल इकाई जियो प्लेटफॉर्म में 730 करोड़ रुपए निवेश करने का फैसला सुनाया है। जो प्लेटफॉर्म उसके लिए यह लगातार तेरहवीं डील होगी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक और दूसरी कंपनियों ने जियो के साथ निवेश किया है। बारह सप्ताह में जियो प्लेटफॉर्म ने पच्चीस दशमलव दो चार फीसदी हिस्सेदारी के जरिए अब तक एक लाख अट्ठारह हजार तीन सौ अट्ठारह दशमलव चार पाँच करोड़ रुपए जुटाने का भी ऐलान किया है, जिसमें दुनिया की प्रमुख टेक कंपनियां शामिल है। वहीं क्वालकॉम की बात करें तो इसके हेडक्वार्टर अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित है और यह कंपनी टेक्नोलॉजी क्षेत्र की कंपनी है। इस कंपनी के पास थ्री जी, फोर जी और फाइव जी जैसी वायरलेस टेक्नोलॉजी में काम करने की विशेषज्ञता हासिल है। विराट कोहली को गांगुली ने दिया संदेश। पूरी दुनिया भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने वाले टेस्ट मैच के इंतजार में है। भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया दौरे पर इस साल के अंत में जाने वाली है, लेकिन इस टेस्ट सीरीज को लेकर अभी भी काफी ज्यादा चर्चाएं हो रही है। भारतीय टीम में दो हज़ार अठारह उन्नीस दौरे पर चार मैच की टेस्ट सीरीज में ऑस्ट्रेलिया को उसकी ही धरती पर दो एक से हराया गया था। अब बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली ने भी भारतीय टीम की सफलता के लिए पहले से ही सचेत कर दिया है। सौरव गांगुली का मानना है कि भारतीय टीम पिछली बार की तरह सफलता नहीं दोहरा पाएगी, क्योंकि इस बार ऑस्ट्रेलिया की टीम में डेविड वार्नर और स्टीव स्मिथ की वापसी हो चुकी है। हालांकि दूसरी तरफ सौरव गांगुली ने विराट एंड कंपनी की बल्लेबाजी और गेंदबाजी की भी तारीफ की है। उन्होंने कहा है कि यह सीरीज इस बार काफी टफ होने वाला है। Dil Bechara की एक्ट्रेस संजना ने किया सुशांत सिंह राजपूत को याद। बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के करियर की आखिरी फिल्म Dil Bechara के ट्रेलर को लॉन्च कर दिया गया है। हालांकि ट्रेलर लॉन्च होने के बाद ही लगातार यह ट्रेंड भी सेट कर रहा है। लोगों को फिल्म का ट्रेलर पसंद आ रहा है और सभी अब इस फिल्म के रिलीज होने का इंतजार कर रहे हैं। इस फिल्म में सुशांत के साथ संजना संघी लीड रोल में नजर आ रही हैं। आपको बता दें संजना की यह डेब्यू फिल्म है। वहीं संजना ने अपने सोशल मीडिया के माध्यम से सुशांत सिंह राजपूत को याद किया है, जिसके बाद संजना ने फिल्म के सेट की फोटो को शेयर किया है, जिसमें वो सुशांत के साथ नजर आ रही हैं। यह फोटो Dil Bechara फिल्म के ट्रेलर का आखिरी सीन भी है, जिसमें सुशांत सिंह राजपूत संजना के साथ बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। संजना ने कैप्शन में लिखा है, यह सीन मेरा बेहद फेवरेट है। यह सीन को रिकॉर्ड करने में मुझे काफी मजा आया था। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार चाइना को छोड़कर भारत का आपसी व्यापार अमेरिका के साथ बढ़ाना कितना सही है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।